मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए एक रेसिपी लेकर आई हूँ लाल मसूर दाल की। लाल मसूर दाल होती है ना, जिसका हम दाल खाते हैं, आज मैं उसी की रेसिपी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। हम्म, नानी दादी के रसोई में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। ये देखिए, ये देखिए, ये लाल मसूर है। मसूर दाल दो तरह के होते हैं ना, एक तो काली होती है जो साबुत वाली होती है ब्राउन कलर की, और ये जो धुली हुई होती है जिसको लाल मसूर बोलते हैं वो है ये। आज मैं इसी की रेसिपी बनाऊंगी। हम्म, चलिए देखते हैं, पहले इसको पीसते हैं, ठीक है। इसको हमने इसमें डाल दिया ग्राइंडर में, अब इसको पीस लिया हमने। ये देखो आप, पिस गया। ज़्यादा पतला नहीं पीसना है, मोटा थोड़ा, मतलब मोटा ही रखना है, मैं कहने में तो गाढ़ा रखना है, पतला नहीं करना है। पीसने में तो पतला होना चाहिए, दरदरा नहीं होना चाहिए, पर पानी नहीं डालना है इसमें, गाढ़ा गाढ़ा सा रखना है इसको। ये देखिए, ऐसे गाढ़ा होगा ना तो ठीक है, पतला होने से ना फिर ठीक नहीं होगा। ऐसे पीसने में बारीक पीसना है, मोटा नहीं पीसना है, पर ऐसे गाढ़ा रखना है। सम-, समझ गए होंगे आप लोग हैं। ये देखिए, तो हमने एक बैच पीस लिया, अब एक दोबारा पीस लूँगी फिर इसी तरह से। लाल मसूर दाल, ठीक है। ये देखिए हमारा पीस गया, हमने इसमें खाली कर लिया। अब इसको ना, इसमें थोड़ा सा नमक डालूंगी ये, और कोई मसाला हमने नहीं डाला है। आप चाहे तो डाल सकते हैं, अदरक, मिर्च, धनिया पत्ता, पर हमने नहीं डाला है, हमने सादा बनाया है। और ये जीरा डाल दिया, नमक और जीरा, हल्दी भी नहीं डाला हमने, केवल नमक और जीरा। आपको अगर पसंद हो इसमें तो अदरक मिर्च कस करके या पीस करके डाल दीजिए। ये हींग थोड़ी सी डाल दिया हमने इसमें, हींग ज़रूर डालिए, हींग का टेस्ट नहीं इसमें बहुत अच्छा आता है, बहुत अच्छा लगता है हींग से, ठीक है। ऐसे मसाला ना डालिए तो ठीक है, मसाला इसमें इतना अच्छा नहीं लगता। जो चीज़ बनेगी रेसिपी हमारी वैसे ही अच्छा लगता है सादा। ये देखिए, ये थोड़ा सा हमने इसे फेंट तो लिया था, पर थोड़ा सा इसमें खाने वाला सोडा डाल दी, बिल्कुल एक चुटकी के बराबर है, ज़्यादा नहीं है।
क्योंकि ऐसे ही हमने काफ़ी इसको फेंट लिया है, हल्का हो गया। देखिए कैसे कितना गाढ़ा था, कितना पतला हो गया हल्का सा। हाँ, अब इसको, अब ये देखिए हमने कढ़ाई रख दिया। अब इसको हम इसमें डाल करके तल लेंगे। ये देखो आप, अगर ज़्यादा पतला रखते ना तो और पतला हो जाता है ये, इसको फेंटने के बाद ना और ये पतला हो जाता है, इसलिए हमने कहा थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा ही इसको पीसना है, पतला नहीं पीसना, पानी नहीं डालना है पीसने के टाइम। जो हमने भिगो रखा है ना दाल, जितना उसमें पानी है उसी से हिसाब से पीसना है, पानी ऊपर से नहीं डालना है इसमें पीसने के टाइम, केवल दाल दाल निकाल करके ना पीस लीजिए, ठीक है। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें हमारे रेसिपी के बारे में, हमें बताइए हमारी रेसिपी कैसे बन रही है, ठीक है। ये देखिए एक साइड से तो हमारा पक गया। हाँ, इसको पकाने के लिए ना पहले आंच तेज़ गरम करके और इसको कढ़ाई को तेल को गरम कर दीजिए। मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, आप ऐसे जिस तेल को आप खाते हो उस तेल को डालिए, उसमें बनाइए। मैं सरसों के तेल खाते हो ना तो इसे सरसों के तेल अच्छा लगता है। इसे ये सब चीज़ तलने वाला चीज़ ना, दाल वाला जो है, ये सरसों के तेल में ही अच्छा लगता है। आटा और मैदा के तो घी में और दूसरे रिफाइंड ऑयल में डाल के तलिए अच्छा लगता है, इसमें सरसों तेल ही अच्छा लगता है। आइए पहले ना कढ़ाई के आंच तेज़ करके कढ़ाई गरम कर लीजिए तेल, और फिर उसके ना धीमा कर दीजिए, एकदम धीमा, तब इसको डालिए और फिर थोड़ी देर ना इसको पकने दीजिए, छुइए मत, पलटिए मत, नहीं तो टूट जाएगा, वो हो जाएगा। इसको पकने दीजिए थोड़ी देर, और जब थोड़ी देर पक जाए ना फिर थोड़ा आंच इसको मीडियम करके फिर पलट दीजिए। एक साइड से पक गया, अब दूसरे साइड पक रहा है। देखिए केवल पूड़ी को छोड़ करके ना बाकी कोई भी चीज़ है धीमी आंच में, मीडियम आंच में बनता है। हाँ, एक पूड़ी जो है ना उसको तेज़ आंच चाहिए ही चाहिए, तेज़ आंच नहीं देंगे, धीमी आंच में बनाएंगे तो सूख जाएगी पूड़ी, सख्त हो जाएगी। पूड़ी के लिए जितना तेज़ आंच आपके हो सकते हैं, आपके बेलने के ऊपर है, जितने स्पीड से आप बेल सकते हैं या पहले से बेल के रख लें, तो जितना आंच तेज़ हो उतना ही अच्छा बनता है पूड़ी। ये देखिए हमारा बन गया ना ये, ये देखो आप। अब उधर हमने पानी रख दिया था, हल्का सा गर्म किया है, बिल्कुल नॉर्मल सा, जैसे गुनगुना सा ना, ज़्यादा गर्म नहीं है। और उसमें थोड़ा सा नमक डाला और अब इसको हमने उसमें डाल दिया।
अब इसी तरह से हम फिर इसको दोबारा डाल देंगे, मतलब सारा हम बनाएंगे इससे। हाँ, और एक दूसरा इसका है ना, तेल ज़्यादा ओवर तक पूरा ऊपर तक भर करके तेल मत डालिए, क्योंकि तेल ज़्यादा डालेंगे ना तो ये डालते ही पलट जाएगा, फिर पक नहीं पाएगा। थोड़ा कम तेल रहेगा ना तो पलटेगा नहीं ये, नहीं तो तेल ज़्यादा होगा ना तो ये अपने आप पलट जाएगा फूल करके, फिर पक नहीं पाएगा ढंग से। हाँ, तो इसलिए कम कम तेल डालिए ताकि जो हम डाल रहे हैं आधा उसमें डूब सके, आधा ऊपर रहे, तब ये पकेगा। नीचे से पक जाएगा फिर ऊपर आ गया। अब ये देखिए तो हमारा बन गया सारा, हमने पानी में डाल दिया। अब ये हमने प्लेट रख लिया। ये देखिए हमारे बड़े कितने सॉफ्ट हो गए हैं। <laughs> देखिए, ये देखिए, ये दही बड़े हैं हमारे। हम उड़द के दही बड़े, मूंग दाल के दही बड़े, बेसन के दही बड़े तो खाते हैं, चने के दही बड़े, पर आज हमने लाल मसूर दाल के दही बड़े खा बनाए हैं। अलग से टेस्ट होली में है। होली में रंग बिरंगे सब कुछ होता है, तो हमारे लाल मसूर क्यों ना आए रंगों में, अपना रंग दे आए, ठीक है ना। ये देखिए दही को ना हमने चीनी डाल करके इसको मिक्स करके मतलब फेंट करके रख लिया था। एक चम्मच चीनी डाला, इसको मिला करके रख लिया। और अब इसमें ये मीठी चटनी इमली वाली जो होती है ना, वो डाल दिया। और ये हरी चटनी है खट्टी वाली, धनिया पुदीना ये सब मिलाकर, मिर्च इमली वो खटाई डाल करके। और ये थोड़ी से जीरा पाउडर डाल रही हूँ भुना हुआ। और ये लाल मिर्च, लाल मिर्च भी भुना हुआ ही है। ये अभी इसमें हमने ये डाल दिया सारा। ये लीजिए, ये हमारा आज का रेसिपी तैयार हो गया। इसको हम dahi vada बोलते हैं, dahi vada ही है। हम क्या आप भी बोलते हैं dahi vada, dahi vada ही हुआ, मसूर दाल का dahi vada लाल वाले। इसको आप बनाकर खा कर देखिए, बहुत अच्छा लगता है, बहुत टेस्टी बनता है। हाँ, आप दाल में ही हींग डालिए, अच्छा लगेगा। अच्छा, चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। नमस्कार। आपको फैमिली का अच्छा लगेगा, ज़रूर बनाइए।